पानी ही जीवन है। हमारा जो शरीर है लगभग 75% पानी से बना हुआ होता है। हमारे शरीर को पानी की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। हमारे शरीर के सभी अंग सही तरीके से काम करना चाहिए, इसीलिए पानी शरीर के लिए बहुत ज़रूरी है। पानी पीने का सही तरीका अगर आपको पता नहीं है तो कब्ज़ या भोजन बराबर न पच पाना, ऐसी काफ़ी बीमारियां हैं जो एक प्रॉब्लम की वजह से, जिसे हम कहेंगे कि पानी पीने का सही तरीका क्या है ये न पता होने की वजह से हो सकती है। तो हमने कितना पानी पीना चाहिए, किस तरह से पानी पीना चाहिए, कौन सा पानी पीना चाहिए, कौन सा पानी नहीं पीना चाहिए, पानी कब पीना चाहिए और कब नहीं पीना चाहिए, यही बहुत ही महत्वपूर्ण बातें इस वीडियो में हम जानने वाले हैं और इसीलिए इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए और समझिए। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं मेरे इस युट्यूब चैनल पर। कितना पानी हमने पीना चाहिए ये सबसे पहले समझते हैं। जैसे मैंने शुरुआत में ही कहा है कि 75% हमारा जो शरीर है वो बना हुआ है पानी से, और इसीलिए कितना पानी पीना चाहिए ये समझना बहुत ज़रूरी है। क्या होता है, काम के गड़बड़ में अगर आप ऑफिस में काम करते हैं, आप भूल जाते हैं पानी पीना, तो इसका बुरा असर आपके शरीर पे होता है और इसीलिए कितना पानी पीना चाहिए ये समझना बहुत ज़रूरी है और इस हिसाब से पानी पीना भी बहुत ज़रूरी है। क्या आप जानते हैं आपके शरीर से पेशाब, मल और पसीना, यहाँ से लगभग 2 से 3 लीटर पानी जो है बाहर निकल जाता है और इसीलिए पुरुषों ने 2.5 लीटर से ज़्यादा, 2.5 से 3.5 4 लीटर तक के पानी रोज़ाना पीना चाहिए। सो 2.5 लीटर से 3.5 लीटर तक के, हर एक की प्यास अलग-अलग हो सकती है, हर एक के एक्सक्रीशन किस तरह से है उसके ऊपर ये डिपेंड हो सकता है, लेकिन 2.5 से लेके 3.5 लीटर तक के पानी पुरुषों ने पीना है। और महिलाओं के लिए, महिलाओं के लिए 2 से 3 लीटर, 2 लीटर से लेके 3 लीटर के बीच में पानी आपके शरीर के हिसाब से आपने पीना चाहिए। कितना पानी पीना चाहिए ये तो आपको समझ में आ गया, लेकिन कब पीना चाहिए, क्योंकि पानी पीने की गलतियां काफ़ी लोग करते हैं, इसीलिए कब पानी पीना चाहिए ये भी ज़रा समझ लीजिए। रोज़ाना जब भी आप सुबह उठते हैं, रोज़ाना सुबह खाली पेट आपको 1 से 2 ग्लास पानी पीना है। इससे क्या होगा, आपके जो इंटेस्टाइन है वो क्लीन हो जाएंगे, आपके पेट को क्लीन करने का, सफाई करने का जो काम है ये पानी करेगा। अगर आप सुबह नाश्ता करते हैं तो नाश्ते के आधे घंटे के बाद, 30 मिनट के बाद 1 गिलास पानी आपने पीना चाहिए। सुबह के खाने के पहले 1 गिलास पानी आपने पीना है, लेकिन 40 मिनट पहले, खाने के तुरंत पहले पानी नहीं पीना है, 40 मिनट पहले 1 गिलास पानी आपने पीना है। खाने के साथ आपको पानी नहीं पीना है, खाने के 40 मिनट पहले आपने पानी पीना चाहिए, ये पहली इंपॉर्टेंट बात। उसी तरह से खाने के बाद, बाद के 40 मिनट जब हो जाएंगे तब आपने 1 गिलास पानी पीना चाहिए। तो खाने के एक 40 मिनट पहले और 1 गिलास बाद में, इस तरह से आपको ये 2 गिलास पानी भी ज़रूर पीना चाहिए।
शाम को आपने पीना है दो ग्लास पानी, एक एक घंटे के गैप से आपने ये पीना है। उसी तरह से जैसे आपने सुबह खाने के पहले और बाद में पानी पिया था, शाम के खाने के वक्त भी ऐसे ही करना है। खाने के पहले 40 मिनट तब आप एक गिलास पानी पीजिए, खाने के बाद रात को एक गिलास फिर से आपको पानी पीना है। सो इस तरह से आपने खाने के 40 मिनट आगे पीछे पानी पीना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस तरह से पानी पीने की जो आदत है खाने से कोरिलेट करके आपको आपने डालना चाहिए, सुबह उठने से लेकर रात को सोने तक के। पानी कब पीना चाहिए, कितना पानी पीना चाहिए, ये आप समझ गए, लेकिन कब पानी नहीं पीना चाहिए ये भी बहुत ज़रूरी है। तो खाने के तुरंत पहले या खाना खाने के तुरंत बाद बिल्कुल भी पानी नहीं पीना चाहिए। इससे क्या होगा, जो आपने खाया है वो पचने के पचने की जो प्रक्रिया होती है वो डिस्टर्ब हो जाएगी, आपका पाचन बिगड़ सकता है। इसीलिए खाने के तुरंत बाद या खाना खाते वक्त ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए। पेशाब के तुरंत बाद भी आपने पानी नहीं पीना है। पेशाब के बाद क्या होता है, आपके अंदरूनी जो अंग है वो सिकुड़ने लगते हैं और इसीलिए तुरंत पानी नहीं पीना है, ये आपके लिए घातक हो सकता है। चाय और कॉफ़ी या कोई भी गर्म चीज़ आप लेते हैं, गर्म लिक्विड अगर आप लेते हैं, आप गर्म दूध भी लेते हैं, तो तुरंत बाद आपने पानी नहीं पीना चाहिए। क्या होगा, गर्म और ठंडा ऐसे इस तरह से जब आपके शरीर में जाता है तो इससे आपको तकलीफ हो सकती है, आपको गले की समस्या हो सकती है या टॉन्सिल्स की समस्या हो सकती है, गले में सूजन आ सकती है। इसीलिए गर्म चीज़ के बाद तुरंत पानी नहीं पीना है, थोड़ा सा रुक जाना है आपने। और एक बात आपने जो याद रखनी है वो है, खट्टे फल अगर आप खाते हैं तो उसके तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। पानी कैसे पीना चाहिए ये समझना भी ज़रूरी है। सो पानी आपने धीरे धीरे एक एक घूंट करके पीना चाहिए। काफ़ी लोगों को हम देखते हैं बहुत गड़बड़ में होते हैं, तुरंत बॉटल मुंह को लगा देते और गटागट पानी पी जाते, तो ऐसे नहीं पीना है। आराम से बैठकर ही आपने पानी पीना चाहिए, एकदम से पानी नहीं पीना है, धीरे धीरे एक एक घूंट करके पानी पीना है। पानी को आपने थोड़ी देर के लिए आपके मुंह में रखना चाहिए, फिर पीना चाहिए। और ज़रूरी बात जो होती है, आप पानी को ग्लास में लीजिए और ग्लास को मुंह लगा के पानी पीजिए। काफ़ी लोगों को आदत होती है ऊपर से पानी डालने लगते हैं, ऐसे बिल्कुल भी मत कीजिए। आपको ग्लास में पानी लेके उसको मुंह लगा के फिर आराम से घूट घूट पानी पीना है, पानी पीने का मज़ा लेना है और बैठकर ही पानी पीना है, खड़े खड़े पानी मत पीजिए। पानी डायरेक्टली आपके स्टमक तक चले जाता है, वो थोड़ा सा आपके लिए तकलीफदायक है। तो पानी कैसे ना पिए, बहुत जल्दी जल्दी पानी नहीं पीना है, खड़े होके पानी नहीं पीना है, एक साथ बहुत ज़्यादा पानी नहीं पीना है, चलते चलते पानी नहीं पीना है। इससे पानी में जो पोषक तत्व होते हैं वो आपके शरीर को नहीं मिल पाते हैं। कौन सा पानी नहीं पीना चाहिए, तो फ्रिज का पानी, एकदम ठंडा पानी जो आप पीते हैं वो आपने बिल्कुल नहीं पीना चाहिए। काफ़ी ऐसे लोग हैं जो डायरेक्टली बॉटल निकाल के या फ्रीजर में रखते हैं पानी और बहुत चिल्ड पानी पीते हैं, ये आपके लिए बहुत ही डेंजरस है। एकदम ठंडा पानी आपने नहीं पीना है। इनफैक्ट आपने सामान्य टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर का ही पानी पीना चाहिए। तो सामान्य टेम्परेचर का और गुनगुना पानी पीना आपके सेहत के लिए बहुत ही फायदेमंद हो सकता है।
ये वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो डॉक्टर टोंगसे होम्योपैथी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक के शेयर कीजिए। धन्यवाद।